जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यूहन्ना की पुस्तक, उसका ग्यारहवां अध्याय और उसका पच्चीसवां वचन और उसका पैंतीसवां वचन। पच्चीसवां वचन कहता है, यीशु ने उनसे कहा, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूं, जो मुझ पर विश्वास करता है यदि मर भी जाए फिर भी जिएगा। और पैंतीसवां वचन कहता है, यीशु रो पड़ा। हे पिता परमेश्वर, तेरी योजनाओं में अद्भुत शिफा है। तेरे वचनों को समझना हमारे जीवन का पहला लक्ष्य होना चाहिए। दोस्तों, यहाँ वचन क्या कहता है? यहाँ पर उस कहानी के बारे में बताया गया है कि मार्था और मरियम दो बहनें थीं जो यीशु मसीह को जानती थी, जो यीशु मसीह से प्यार करती थी। उनका प्यारा सा एक भाई था लाजर, और यीशु मसीह उससे भी प्यार करते थे। हालेलुया। लेकिन यीशु मसीह चाहते थे कि इस धरती पर वो उस सामर्थ्य को बताएं, उस सामर्थ्य को जिंदा करें जो स्वर्ग से उतरा है। दोस्तों, हम जब अपने जीवन को जीते हैं तो हम हमारी पांच जो पावर्स हैं, जो पांच इंद्रियां हैं, उनके द्वारा हम अपने जीवन को आश्रित करते हैं। हमारा जीवन उन पर डिपेंड रहता है, यानी देखना, सुनना, सूंघना, चखना और महसूस करना। हमारे सारे काम, दुनियावी सारे काम, शरीर के सारे काम इन्हीं पांच इंद्रियों के हिसाब से चलते हैं और हम विश्वास करते हैं। जो देखते हैं, जो सुनते हैं, जो सूंघते हैं, जो महसूस करते हैं, जो चखते हैं, उसी पर हम विश्वास करते हैं। लेकिन Bible बताती है कि परमेश्वर का सामर्थ, परमेश्वर का वचन इन पावर से, इन इंद्रियों से कहीं ऊपर है। हालेलुया। यहाँ पर मरियम और मार्था का भाई लाजर बीमार था। वचन बताता है कि किस तरीके से यीशु मसीह जानते थे कि वह बीमार था। यीशु मसीह जानते थे कि वो मर गया है, लेकिन फिर भी यीशु मसीह दो दिन लेट आए, चार दिन के बाद पहुंचे। क्यों? दो वजह थी। एक कारण ये था कि यहूदियों में, क्योंकि वो जानते थे कि वो मरेगा नहीं, उसको यीशु मसीह जिंदा कर देंगे। लेकिन उस समय एक प्रथा थी यहूदियों में कि तीन दिन के बाद, तीन दिन तक जो आत्मा एक मरे हुए शरीर में से निकलती है वो उसके इर्द गिर्द घूमती है और तीन दिन के बाद वो चली जाती है। तो यीशु मसीह उस प्रथा को तोड़ना चाहते थे, इसलिए चार दिन के बाद आए, क्योंकि वो जानते थे कि यीशु मसीह के यीशु मसीह उसे बुलाएंगे, वो जिंदा कर सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर का सामर्थ्य उनके साथ था। हालेलुया। इसलिए वो चार दिन के बाद आए ताकि वो प्रथा को हम प्रथा को निकाल सकें और वो जिंदा करें और, और यहूदी लोग विश्वास करें कि परमेश्वर है और परमेश्वर उस सामर्थ्य को धरती पर ला चुका है, वो ज्योति धरती पर आ चुकी है। लेकिन मार्था और मरियम जो विश्वास करते थे कि यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है, वो जानते थे कि वही सामर्थ्य है, वही पुनरुत्थान है, वही जीवन है, उन लोगों ने भी विश्वास नहीं किया। ये वही मरियम थी जिसने जिसमें से यीशु मसीह ने सात दुष्ट आत्माओं को निकाला था।
ये वही मरियम थी जिसने फारिसी के घर में आकर यीशु मसीह के पैरों को चूमा था, अपने बालों से पोंछा था और उनके पूरे शरीर पर इत्र मल दिया था। उसने परवाह नहीं की थी पैसे की, उसने परवाह नहीं की थी दुनिया की, उसने परवाह नहीं की थी अपने लाज शर्म की, लेकिन वो पूरी तरीके से नतमस्तक होकर यीशु मसीह के सामने आई और उसने उसने समर्पित किया और बताया दुनिया को कि तू ही परमेश्वर है, तू ही परमेश्वर का पुत्र है। लेकिन आज जब अपना भाई लाजर मरा, जब वो शरीर का सुख, जब वो शरीर का रिश्ता टूटा, तो उसका विश्वास कमज़ोर हो गया। उसने लाजर को कब्र में रख दिया और यीशु मसीह रो पड़े। यीशु मसीह रो पड़े कि हे मरियम, हे मार्था, कि तेरा विश्वास इतना ही है? किसी ने कहा वहाँ पर कि ये वही आदमी है ना जो अंधों को आंखें देता है और बहरों को कान देता है, क्या ये इसके भाई को ठीक नहीं कर सकता था? क्या क्या ये इसके भाई को मुर्दों में से जिंदा नहीं कर सकता था? वो कर सकता था, इसलिए तो वो रोया, इसलिए तो उसको महसूस हुआ, इसलिए तो उसको अफसोस हुआ, इसीलिए तो उसको उसको लगा कि मेरे बच्चे जो मुझे जानते नहीं है, अगर आज ये सामने पड़ा होता लाजर को, अगर आज ये लाजर उन अगर ये लाजर की लाश उन उन यहूदियों के सामने पड़ी होती और यहूदी उससे पूछते, मर, मार्था, मरियम, अरे तेरा तेरा भाई मर गया है, क्या तू इसे क्या तू इसे दफनाएगी नहीं? लेकिन मरियम उनके सामने कहती कि नहीं, मेरा यीशु आएगा, मेरा यीशु आएगा और अपने सामर्थ्य वचन के द्वारा वो उसे जिंदा करेगा, क्योंकि वो सामर्थ्य यीशु मसीह के पास है, वो सामर्थ्य परमेश्वर के पास है, मुर्दों को जिंदा करने की शक्ति परमेश्वर के पास है। हालेलुया। तब उन यहूदियों की आंखें खुलती, लेकिन मार्था और मरियम ने उसे कब्र में डाल दिया, उसे कब्र में डाल दिया। लेकिन यीशु मसीह ने उस कब्र में से उसको निकाला और चार दिन के मुर्दे लाजर को बाहर निकाला और कहा कि लाजर बाहर आ, और वो बाहर आ गया। दोस्तों, हमारे जीवन में हम अपने शरीर के दुख के लिए, हम अपने शरीर की ज़रूरतों के लिए, हम अपने शरीर के रिश्तों के लिए अपने आप को कमज़ोर कर देते हैं, लेकिन हमें कमज़ोर नहीं होना है। हमारा यीशु पुनरुत्थान का देवता है, हमारा यीशु पुनरुत्थान देने वाला है, वो सामर्थ्य है, उसका वचन उन रिश्तों से कहीं ऊपर है, उसका वचन हर चीज़ से ऊपर है जो हमें दुनिया में दिखती है, जो हमें दुनिया में पाने की हम कोशिश करते हैं, उन सारी चीज़ों से उसका वचन, उसका वचन सामर्थ्य सब चीज़ों से ऊपर है। इसलिए उस वचन के अनुसार हमें अपने जीवन को निभाना है, उस सामर्थ्य के अनुसार हम अपने जीवन को को निभाना है और परमेश्वर के चरणों में रहना है और परमेश्वर के वचन के अनुसार चलना है। दोस्तों, शैतान हमें बौखलाएगा, शैतान हमें डगमगाएगा, शैतान हमें हमारे जीवन में उथल पुथल करेगा। शैतान नहीं चाहेगा कि हम परमेश्वर के वचन के अनुसार चले, शैतान नहीं चाहेगा कि परमेश्वर का सामर्थ्य हमारे जीवन में चले। लेकिन अगर आप परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो आप परमेश्वर के वचन के अनुसार चलें। परमेश्वर का जो वचन कहता है वो आपके जीवन में जीवित रहना चाहिए, वही आपके जीवन में होना चाहिए, संसार नहीं, रिश्ता नहीं। इसलिए उस रिश्ते को, उस परमेश्वर के प्यार को हम अपने जीवन में पहला स्थान दें।
और उस सामर्थ्य को, उस पुनरुत्थान की शक्ति को अपने जीवन में महसूस करें जो Yeshu Masih इस धरती पर लेकर आया है। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तू महान है, महिमा और आदर के योग्य है। धन्यवाद देते हैं। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं ताकि तेरा सामर्थ्य इनके जीवन में काम करे, तेरी सच्चाई इनके जीवन में काम करे और ये पूरी तरीके से आशीष और सुख और चंगाई पाएं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की है। आमीन, आमीन, आमीन।